बिहार विधानसभा परिषद चुनाव को लेकर एनडीए में सीट शेयरिंग हो चुका है, लेकिन महागठबंधन में सीटों को लेकर खींचतान जारी है। Congress सम्मानजनक हिस्सेदारी की मांग कर रही है। बिहार प्रदेश Congress कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष समीर कुमार सिंह से बात की हमारे सहयोगी प्रणव राज ने।
बिहार में 24 सीटों पर विधान परिषद का चुनाव होना है। एनडीए की तरफ से जो सीट शेयरिंग की बातें थी वो अब खत्म हो चुकी है, क्योंकि ऐलान कर दिया गया है कि कौन लोग कितने सीटों पर लड़ेंगे। लेकिन महागठबंधन की तरफ से अभी तक इस तरीके की कोई चीज़ें सामने नहीं आई है। हालांकि RJD ने कुछ सीटों पर अपने प्रत्याशियों की घोषणा भी कर दी है। जिस तरीके से पिछले दिनों महागठबंधन में बैठक भी हुई, उसमें भी Congress शामिल नहीं हुई थी। Congress का क्या कुछ आ, क्या कुछ तैयारी है और कितनी सीटों पर वो चुनाव लड़ेंगे, कितनी सीटों की डिमांड है, इस पर हमारे साथ खास बातचीत के लिए Congress के कार्यकारी अध्यक्ष और MLC Sameer Singh हैं। सर, क्या कुछ आप लोगों की तैयारी है एमएलसी चुनाव पर?
नहीं, हम लोग तो राष्ट्रीय पार्टी हैं, पूरे बिहार में हमारा कार्यकर्ता है और हमारे पार्टी के कई लोग चुनाव जीत के भी आए हैं पंचायत में और नगर निकाय प्रतिनिधि के रूप में बहुत लोग जीते हैं। तो वैसी परिस्थिति में हम लोग तो तैयारी करेंगे ही, लेकिन जहाँ तक महागठबंधन का सवाल है तो बाय इलेक्शन के समय जब हम लोग दोनों सीट हार गए थे तो उसके बाद परिणाम के बाद आदरणीय लालू जी ने ही स्वयं बयान दिया था कि गठबंधन बिहार में होगा और जब भी विधान परिषद का चुनाव होगा तो उसमें हम लोग साथ साथ लड़ेंगे और Congress को सम्मानजनक सीट देंगे। तो उन्होंने जो वचन दिया है उसी को हम दोहराते हैं कि आप जब आपने स्वयं कहा है तो Congress का सम्मान देखते हुए, Congress की उम्मीदवारी और Congress की दावेदारी को देखते हुए सम्मानजनक वो फैसला लें।
कितने सीट अगर मिलती है तो आप राजी हैं, नहीं तो फिर क्या फैसला स्टैंड लेंगे आप?
अगर हम लोगों को तो सात सीट की उम्मीद है कि सात सीट मिलना चाहिए कम से कम। वैसे तो हमारे पास 21 उम्मीदवार बहुत सक्षम हैं Congress पार्टी में जो चुनाव लड़ सकते हैं, बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं और उसके बारे में हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने पहले भी आप लोगों को बताया है। तो ऐसी परिस्थिति में हम लोग गठबंधन को कायम रखने के लिए एक दो सीट इधर उधर भी होगा तो हम लोग गठबंधन को नहीं टूटे और भारतीय जनता पार्टी और जदयू को, एनडीए को परास्त करने में अगर हम लोग एकजुट रह सकते हैं तो रहना भी चाहिए और हम लोग रहने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम लोगों के सम्मान को देखना राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू यादव जी का फ़र्ज बनता है, इसलिए कि उन्होंने ही घोषणा किया था, उन्होंने ही वचन दिया था।
आपके प्रदेश अध्यक्ष भी दिल्ली में है, विधायक दल के नेता भी दिल्ली में हैं, क्या RJD से बातचीत हो रही है? क्या लगता है कि जो चीज़ें मुश्किलों में है वो सभी समाधान हो जाएंगी?
जो Congress की भावना है उसको हमारे प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा जी राज्यसभा सदस्य अखिलेश सिंह जी, अजीत शर्मा जी, इन लोगों ने रख दिया है राष्ट्रीय जनता दल के समक्ष। अब उनको फैसला लेना है कि Congress के लिए सम्मानजनक सीट कौन-कौन सी वो देखते हैं, उसके बाद फिर हम लोग जो होगा अपनी प्रतिक्रिया देंगे।
सात से कम सीटें मिलेगी तो क्या Congress अकेले चुनाव लड़ने को तैयार है?
हमने कहा ना कि एक दो सीट अगर इधर उधर भी होगा तो हम लोग कोई उतना रिजिड नहीं है, लेकिन हम लोग के साथ है कि हम लोग की जो शक्ति है वो संगठित रहे और एनडीए को परास्त करने में हम लोग सफल हों, तो हमारी ये मंशा है। अब राष्ट्रीय जनता दल की क्या मंशा है, अगर मेरी भावना है, अगर वही भावना उनकी भी है कि एनडीए को परास्त करना है, तो तब तो हम लोग के सम्मान का उनको ख्याल करना पड़ेगा।
तो बिल्कुल स्पष्ट है, Congress का स्टैंड जो है वो क्लियर है। वो चाहते हैं कि गठबंधन रहे, गठबंधन कायम रहे, क्योंकि जिस तरीके से बिहार विधानसभा का जो उपचुनाव हुआ था उसमें सभी ने देखा था, सबने अलग अलग चुनाव लड़ा था, उसमें जो परिणाम सामने आए थे उससे कहीं ना कहीं मुश्किलें सभी की बढ़ी थी। ऐसे में Congress ने कहीं ना कहीं यह मन बना लिया है कि गठबंधन हो, लेकिन उनकी तैयारी भी जो तमाम सीटें हैं उस पर भी चल रही है। प्रणव राज, न्यूज़ 22 को पटना।